अरे मेरे दांत भी बिल्कुल ऐसे ही खराब हो रखे हैं, पर अभी इलाज कराने के पैसे तो मेरे पास नहीं है। क्या ऐसा नहीं हो सकता था कि मेरा इलाज भी हो जाए और पैसे भी कम लगे? अगर आपको डेंटल ट्रीटमेंट कराने की आवश्यकता है पर अफोर्ड ना करने की वजह से आप इस ट्रीटमेंट को नहीं करा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफी इन्फॉर्मेटिव है। Hello everyone, I hope you all are doing fine. Welcome to all of you on my YouTube channel. My name is Dr.Shweta Sharma और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ ऐसी जगह के बारे में जहां पे डेंटल ट्रीटमेंट काफी कम प्राइसेस में किया जाता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। But before starting the video, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को नीचे सब्सक्राइब जरूर कर ले, उसी के साथ बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले ताकि आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ, दो जगह की हम बात करेंगे जो दोनों ही डेंटल कॉलेजेस हैं। देखिए, चाहे प्राइवेट डेंटल कॉलेज हो या फिर चाहे गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज हो, सरकारी दांतों का जो कॉलेज कहा जाता है और जो प्राइवेट दांतों के कॉलेज होते हैं जहाँ पे बच्चों के एडमिशन होते हैं, उन्हें पढ़ाया जाता है, ऐसी जगह पे अक्सर आपका डेंटल ट्रीटमेंट सस्ते में किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर रूट कैनाल ट्रीटमेंट के चार्जेस की अगर हम बात करते हैं तो अक्सर डेंटल प्रैक्टिस पे आपके जो रूट कैनाल के प्राइसेस आते हैं वो two to three thousand approx रहते हैं। पर वहीं अगर आप प्राइवेट किसी कॉलेज में जाएंगे, डेंटल कॉलेज में जाएंगे, वहाँ पे आपके five hundred to one thousand के अंदर आपका काम हो जाएगा। और अगर गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज में बल्कि आप जाते हैं तो वहाँ पे तो और भी सस्ते में आपका इलाज हो जाता है। ठीक है, मतलब 500 से भी कम में आपका इलाज हो जाएगा। बट द थिंग इज, यहाँ पे टाइम आपको काफी लगाना पड़ता है। अगर आपके पास पैसे कम है और टाइम ज्यादा है तो आपके लिए बिल्कुल वो जगह बिल्कुल सही है, क्योंकि वहां पे बेशक टाइम आपको ज्यादा लगेगा पर आपके पैसे बच जाएंगे। कई बार अक्सर एक काम के लिए आपको एक एक घंटा, तीन तीन घंटे भी कई बार वेट करना पड़ता है, लाइन में लगना पड़ता है। उसी के अलावा बेटर रहेगा कि जो छोटे मोटे ट्रीटमेंट होते हैं, जैसे कि फिलिंग हो गई, रूट कैनाल ट्रीटमेंट हो गया और दांतों को निकलवाना है अगर, तो ये जो इलाज होते हैं इनको आप कॉलेजेस से करा सकते हैं। बट उसके अलावा जो लंबे ट्रीटमेंट प्लान चलते हैं, फॉर एग्जाम्पल जो हमारा ब्रेसेस वाला ट्रीटमेंट होता है जिसमें जनरली 9 महीने से एक साल तक का समय लगता है, ऐसे ट्रीटमेंट्स आपको अवॉइड करने चाहिए क्योंकि इनकी कॉस्ट तो इफेक्टिव हो जाती है, पर मेडिकल कॉलेजेस में एक डॉक्टर से ये ट्रीटमेंट शुरू किया जाता है, पूरे प्रोसीजर के दौरान डॉक्टर्स चेंज होते रहते हैं, तो इसलिए हो सकता है कि एक साल से भी काफी ज्यादा लंबा टाइम इसमें खिंच जाए। तो इसलिए ये कॉस्ट इफेक्टिव तो होता है पर यहाँ पे आपके टाइम ड्यूरेशन के काफी चांसेस बढ़ जाते हैं। दूसरी तरफ जो प्राइवेट प्रैक्टिशनर्स होते हैं, डेंटल क्लिनिक्स होते हैं, वहां पे आपका जो प्राइस है, कॉस्ट है, वो twenty to twenty five thousand approx रहता है, पर जितना टाइम आपको ट्रीटमेंट के लिए बताया जाता है उसी टाइम ड्यूरेशन के अंदर आपको ट्रीटमेंट खत्म करके दिया जाता है। तो इसलिए यहाँ पे एक कॉम्प्रोमाइजेशन की बात आ जाती है। अगर आपके पास पैसे कम है और टाइम ज्यादा है तो आप किसी भी प्राइवेट या फिर गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज में जाके अपना ट्रीटमेंट करा सकते हैं।
उसके ऑपोजिट अगर आपके पास पैसे इनफ हैं, ट्रीटमेंट आप अफोर्ड कर सकते हैं, पर आपके पास टाइम नहीं है, तो आप प्राइवेट डेंटल क्लिनिक्स विजिट कर सकते हैं। वहां पे आपको ऑन अपॉइंटमेंट से बुलाया जाता है, जिस टाइम बुलाया जाता है उसी टाइम पे आपका ट्रीटमेंट खत्म करके दिया जाता है। ऐसा नहीं होता कॉलेजेस में जनरली आपको तीन चार घंटे भी कई बार आपको वेट करना पड़ सकता है, पर ट्रीटमेंट काफी कॉस्ट इफेक्टिव होता है। So this is all about today's video. I hope आप सभी को पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है तो नीचे लाइक जरूर करें, इससे हमें भी अप्रिसिएशन मिलता है। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो नीचे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and be happy.